दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। इस वीडियो के अंदर अभी हम लोग लूसेंट सामान्य ज्ञान इससे रिलेटेड जो है इंपॉर्टेंट फोर्टी प्लस क्वेश्चन इस वीडियो में देखने वाले हैं, जो कि आपके आने वाले exam railway, group D, NTPC, SSC, UP police, लेखपाल और आने वाले सभी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से लास्ट तक देखिए। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन यानी जो घंटे का निशान है उसे ज़रूर से ऑन कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन दिया गया है, सिमलीपाल जैवमंडल रिजर्व जो जैव विविधता के संरक्षण एवं वैकल्पिक आजीविका का संवर्धन करता है, कहाँ स्थित है? तो देखिए, ये स्थित है उड़ीसा में। ठीक है, करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। इसके अलावा भारत में 18 जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है। आपको याद रखना है, भारत में जो है 18 जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है। भारत का प्रथम जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र 1986 में नीलगिरी नीलगिरी को घोषित किया गया। सिमलीपाल जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र उन्नीस सौ चौरानवे में घोषित किया गया था। इसके अलावा पन्ना जैवमंडल रिजर्व ये कहाँ पर स्थित है? मध्य प्रदेश में है। शेषाचलम जैवमंडल रिजर्व आंध्र प्रदेश में है। अगस्त्य मलाई जैवमंडल रिजर्व तमिलनाडु एवं केरल में है। मन्नार की खाड़ी तमिलनाडु में है। नंदा देवी उत्तराखंड में है। नोकरेक जैवमंडल रिजर्व मेघालय में है। पंचमढ़ी मध्य प्रदेश में है। क्वेश्चन नंबर टू है, मंगल मिशन के पश्चात भारत की किस अंतर्ग्रहीय मिशन पर कार्य करने की योजना है? मंगल मिशन के पश्चात भारत की किस अंतर्ग्रहीय मिशन पर कार्य करने की योजना है? तो यह है शुक्र पर। ठीक है, शुक्र की योजना है। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकार का पर्सनल कंप्यूटर नहीं है? तो करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। मेन फ्रेम जो कंप्यूटर है ये एक प्रकार का पर्सनल कंप्यूटर नहीं है। पर्सनल कंप्यूटर को डेस्कटॉप कंप्यूटर भी कहा जाता है। पर्सनल कंप्यूटर का विस्तृत उपयोग घर, ऑफिस, व्यापार, शिक्षा, मनोरंजन, डाटा संग्रहण, प्रकाशन आदि अनेक क्षेत्रों में किया जाता है। मेन फ्रेम कंप्यूटर आकार में काफ़ी बड़े होते हैं। इनकी डाटा स्टोरेज क्षमता अधिक होती है। मेन फ्रेम कंप्यूटर का उपयोग बड़ी कंपनियों, बैंक, रेलवे, आरक्षण, रक्षा अनुसंधान, अंतरिक्ष विज्ञान आदि क्षेत्रों में किया जाता है। क्वेश्चन नंबर चार है, किसी पौधे का कौन सा भाग पौधे की जड़ों से पौधे के शेष भागों में जल का परिवहन करता है? तो ये कौन सा भाग है? तो ये जाइलम ऊतक है। ठीक है, करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। इसके अलावा फ्लोएम की बात करें तो फ्लोएम जो है पत्तियों में निर्मित खाद्य पदार्थों को पौधों के विभिन्न पंद्रह भागों तक पहुंचाता है। पैरेन्काइमा ऊतक की बात करें तो इसका मुख्य कार्य मंड, प्रोटीन तथा वसा आदि खाद्य पदार्थों का संचयन करना होता है। जल किस प्रकार का संसाधन है? जल किस प्रकार का संसाधन है? तो जल जो है चक्रीय संसाधन है। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। प्राकृतिक प्रक्रिया के तहत लगातार प्राप्त होने वाली ऊर्जा नवीकरणीय ऊर्जा कहलाती है। ऊर्जा के साधन यहाँ पर हमने लिखे हैं, नवीकरणीय ऊर्जा और अनवीकरणीय ऊर्जा, ये ऊर्जा के साधन है। तो नवीकरणीय ऊर्जा की बात करें तो सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, जल वैद्युत, बायोगैस, भूतापीय, कचरे से उत्पादित ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, ये सभी क्या है? ये नवीकरणीय ऊर्जा है। और नवीकरणीय ऊर्जा की बात करें तो कोयला, पेट्रोलियम, परमाणु ऊर्जा, प्राकृतिक गैस और सेल गैस, ये सभी क्या है? नवीकरणीय ऊर्जा है। निम्नलिखित में से कौन सा कशेरुकी वर्ग का नहीं है? कौन सा कशेरुकी वर्ग का नहीं है? तो करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। एनेलिडा जो है कशेरुकी वर्ग का नहीं है। जीपीएस उपग्रह कितनी बार पृथ्वी की परिक्रमा करता है? जीपीएस उपग्रह कितनी बार पृथ्वी की पृथ्वी की परिक्रमा करता है? तो ये प्रत्येक बारह घंटे में एक बार करता है। बी आंसर हो जाएगा। जीपीएस का पूर्ण रूप क्या है? Global positioning system. Global positioning system जो है जीपीएस का पूर्ण रूप है। जीपीएस के द्वारा किसी स्थित किसी स्थिर वस्तु का भौगोलिक स्थित मापन के लिए न्यूनतम तीन उपग्रह की आवश्यकता होती है। क्वेश्चन नंबर आठ है, डैश की कमी की वजह से क्वाशियोरकर नामक विकार उत्पन्न होता है, तो किसकी कमी के कारण से होता है? तो ये प्रोटीन की कमी के कारण से जो है इसी की वजह से क्वाशियोरकर नामक जो है विकार उत्पन्न होता है। इसके अलावा यहाँ पर हमने विटामिन, रासायनिक नाम तथा होने वाले रोग लिखे हैं। तो विटामिन बी वन की बात करें तो इसका रासायनिक नाम थायमिन है, कमी से बेरी बेरी होता है। विटामिन बी थ्री रासायनिक नाम निकोटिक अम्ल है, पेलाग्रा रोग होता है इससे, इसकी कमी से। विटामिन डी कैल्सीफेरॉल रासायनिक नाम है, सूखा रोग, ऑस्टियो ऑस्टियोमेलेशिया मेलोसिया। विटामिन ए की बात करें तो रेटिनॉल रासायनिक नाम, रतौंधी, कुंठित वृद्धि। विटामिन ई टोकोफेरॉल है, जलन क्षमता में कमी, इसकी कमी के कारण से होता है रोग। फास्फोरस की परमाणुकता क्या है? फास्फोरस की परमाणुकता क्या है? तो चतुष्क परमाणुक, इसकी परमाणुकता क्या है? चतुष्क परमाणुक है। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस है, एजेंडा एजेंडा 21 डैश में अनुशंसित प्रक्रियाओं का एक समूह है। एजेंडा 21 डैश में अनुशंसित प्रक्रियाओं का एक समूह है।
तो ये रियो शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे का एक समूह है। ठीक है, करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। अंतर्ग्रहीय अंतरिक्ष में भारत का पहला उद्यम कौन सा था? अंतर्ग्रहीय अंतरिक्ष में भारत का पहला उद्यम कौन सा था? तो पहला उद्यम एमओएम था, एमओएम था। ठीक है, करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। एटीएम का पूरा नाम क्या है? एटीएम का पूरा नाम क्या है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ऑटोमेटेड टेलर मशीन। एटीएम का पूरा नाम क्या है? ऑटोमेटेड टेलर मशीन जो है इसका फुल फॉर्म होता है। सी आंसर हो जाएगा। ऑक्सीकरण क्या होता है? तो ऑक्सीकरण जो है रासायनिक अभिक्रिया के दौरान पदार्थ का ऑक्सीजन ग्रहण करना ऑक्सीकरण कहलाता है। सी आंसर हो जाएगा। पवन चक्की पवन की किस ऊर्जा का उपयोग करती है? पवन चक्की पवन की किस ऊर्जा का उपयोग करती है? तो ये गतिज ऊर्जा का उपयोग करती है। करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। सब्जियों, फलों और फूलों जैसी उच्च मूल्य वाली फसलों की खेती को क्या कहा जाता है? तो देखिए इसको बोला जाता है हार्टिकल्चर। ये आंसर हो जाएगा। मधुबनी कला किस भारतीय राज्य से संबंधित है? मधुबनी कला किस भारतीय राज्य से संबंधित है? तो देखिए ये बिहार से संबंधित है। करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। उन्नीस सौ नौ में भारत सरकार के गठन के संबंध में ब्रिटिश सरकार ने इनमें से कौन सा प्रस्ताव दिया? तो उन्नीस सौ नौ में ब्रिटिश सरकार ने इनमें से जो है मार्ले मिंटो सुधार प्रस्ताव दिया था। ठीक है, ये आंसर हो जाएगा। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से ऑन करें। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई किस वर्ष में युद्ध में शहीद हुई थी? तो झांसी की रानी लक्ष्मीबाई अठारह सौ अंठावन में ग्वालियर के युद्ध में वीरगति को प्राप्त हुई थी। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। भारत का सबसे बड़ा अस्पताल कहाँ बना है? तो सबसे बड़ा अस्पताल जो है दिल्ली एम्स, एम्स दिल्ली में बना है, एम्स है। ठीक है, एम्स की फुल फॉर्म है All India Institute of Medical Science. याद रखना है ये कहाँ पर है? नई दिल्ली में है। भारत का सबसे बड़ा अस्पताल है। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय वायु क्षेत्र में सुरक्षित कुशल हवाई यातायात एवं वैमानिक संचार सेवाएं प्रदान करने के लिए उत्तरदायी है? तो यह है भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। स्तूप क्यों बनाए गए हैं? स्तूप क्यों बनाए गए हैं? तो पवित्र स्मृति चिन्ह रखने के लिए बनाए गए हैं। करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। इनमें से किन दो इस्पात संयंत्रों की स्थापना रूस के सहयोग से की गई थी? तो रूस के सहयोग से बोकारो इस्पात संयंत्र और भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना की गई थी। बी आंसर हो जाएगा। भिलाई इस्पात संयंत्र द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान स्थापित किया गया। द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान दुर्गापुर और राउरकेला इस्पात संयंत्र की स्थापना किया गया। राउरकेला इस्पात संयंत्र कारखाना जो है मतलब जर्मनी के सहयोग से किया गया था। राउरकेला भारत का प्रथम एकीकृत इस्पात संयंत्र है।
दुर्गापुर इस्पात संयंत्र यूके के सहयोग से बनाया गया। भारत का वास्तविक प्रथम कारखाना टिस्को है। भारत का सबसे बड़ा steel plant Bokaro steel plant है। बोकारो को स्टील सिटी के नाम से जाना जाता है, याद रखना है आपको। भारत में असहयोग आंदोलन किस वर्ष में शुरू किया गया था, मतलब हुआ था? तो असहयोग आंदोलन जो है ये शुरू हुआ था उन्नीस सौ उन्नीस सौ बीस में शुरू हुआ था। करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। इसके अलावा एक अगस्त उन्नीस सौ बीस से बारह फरवरी 2022 तक जो असहयोग आंदोलन चलाया गया। असहयोग आंदोलन गांधी जी द्वारा चलाया गया। भारत में प्रथम संगठित और व्यवस्थित गांधीवादी आंदोलन था असहयोग आंदोलन, याद रखना है आपको। भारत द्वारा अंगीकृत संघीय सरकार की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता कौन सी है? भारत द्वारा अंगीकृत संघीय सरकार की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता कौन सी है? तो महत्वपूर्ण विशेषता है राज्य और केंद्र के बीच का संबंध सहयोग पर आधारित होना चाहिए। तो करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। मुंबई में स्थित गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण का स्वागत करने हेतु कराया गया। गेट मुंबई में स्थित गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण का स्वागत करने हेतु कराया गया था, तो ये किंग जॉर्ज पंचम के द्वारा कराया गया था। ठीक है, ये आंसर हो जाएगा। सतत विकास के लिए संयुक्त राष्ट्र द्वारा गठित डब्ल्यू सी डी, जिसे कमीशन भी कहा जाता है, इसका पूर्ण रूप क्या है? तो देखिए इसका जो पूर्ण रूप है वो है World Commission on Environment and Development Brundtland. ठीक है, इसका फुल फॉर्म है। ब्रह्म समाज की उत्पत्ति कहाँ हुई थी? तो ब्रह्म समाज की उत्पत्ति जो है बंगाल में हुई थी। ठीक है, बंगाल में बी आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राज्य के रूप में वर्णित किया गया है? धर्मनिरपेक्ष राज्य के रूप में वर्णित किया गया है, किसे किया गया है? संविधान की प्रस्तावना को किया गया है, ये आंसर हो जाएगा। एजेंडा 21 डैश में अनुशंसित प्रक्रियाओं का एक समूह है। तो एजेंडा 21 जो है ये रियो शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे का अनुशंसित प्रक्रियाओं का एक समूह है, डी आंसर हो जाएगा। उन्नीस सौ तिरासी में भारत के क्रिकेट विश्व कप विजेता बनने के समय भारतीय क्रिकेट टीम का कप्तान कौन था? तो उस टाइम पे जो कप्तान था वो था रवि शास्त्री। ठीक है, बी आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा संगठन वैश्विक व्यापार के गठन एवं कार्यान्वयन कार्यान्वयन से संबंधित है? तो ये डब्ल्यू टी ओ संबंधित है। ठीक है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन संबंधित है, ये आंसर हो जाएगा। भारत में पहली यात्री ट्रेन वर्ष अठारह सौ तिरपन डैश में डैश और के बीच चलाई गई थी।
तो भारत की पहली ट्रेन अठारह सौ तिरपन में जो है बॉम्बे से थाने के बीच चलाई गई थी, ठीक है। बॉम्बे से थाने यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को भारत में प्रथम रेलगाड़ी चलाई गई। उस समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी था। भारत में सर्वाधिक रेलवे का विस्तार लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में हुआ। भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में किया गया। उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी से भारत में रेलवे का विद्युतीकरण कार्य प्रारंभ हुआ। एकवर्थ कमेटी के रिपोर्ट पर उन्नीस सौ चौबीस पच्चीस में रेल बजट को साधारण बजट से अलग किया गया। दो हज़ार सत्रह में रेल बजट को साधारण बजट के साथ विलय कर दिया गया। याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सा आर्थिक भूगोल का उपक्षेत्र नहीं है? आर्थिक भूगोल का उपक्षेत्र नहीं है, कौन सा नहीं है? तो इस जनसांख्यिकी नहीं है, ठीक है, ये आंसर हो जाएगा। एकीकृत जनजातीय विकास परियोजना आईटीडीपी किस पंचवर्षीय योजना के एक भाग के रूप में अस्तित्व में आई थी? तो ये आई थी पांचवी पंचवर्षीय योजना के एक भाग के रूप में अस्तित्व में आई थी। दो हज़ार ग्यारह की भारतीय जनगणना के मुताबिक डैश मिलियन से अधिक के आबादी वाले शहर पूंजी शहरी पूंजी को मेगा सिटीज के तौर पर जाना जाता है। तो कितने मिलियन से आबादी वाले शहर पूंजी को जाना जाता है? तो दस मिलियन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इससे अधिक के आबादी वाले शहर पूंजी को शहरी पूंजी को मेगा सिटीज के तौर पर जाना जाता है। रॉलेट एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस में निम्नलिखित में से किसे शामिल किया गया था? तो रॉलेट एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस में जो है सुनवाई के बिना अनिश्चितकालीन हिरासत एवं प्रेस की सेंसरशिप में शामिल किया गया था। बी आंसर हो जाएगा। ईवीएम का पूर्ण रूप क्या है? तो ईवीएम जो है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, वोट देने के लिए जो प्रयोग किया जाता है, जो मशीन, इलेक्ट्रॉनिक जो मशीन होती है उसको क्या बोला जाता है? ईवीएम, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ये है फुल फॉर्म। सी आंसर हो जाएगा। उस अंतरिक्ष यान का नाम बताइए जिसमें दो हज़ार तीन में भारतीय अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री कल्पना चावला का निधन हुआ था। उस अंतरिक्ष यान का नाम बताइए जिसमें दो हज़ार तीन में भारतीय अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री कल्पना चावला का निधन हुआ था। तो किसमें हुआ था? तो ये कोलंबिया में इनका निधन हुआ था, ठीक है, सी आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी गैस का उपयोग बल्ब में होता है? कौन सी गैस का उपयोग बल्ब में होता है? आर्गन का होता है। भूरा वलय परीक्षण किसका पता लगाने के लिए किया जाता है? भूरा वलय परीक्षण किसका पता लगाने के लिए किया जाता है? नाइट्रेट का पता लगाने के लिए किया जाता है। करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। क्लोरीन गैस निम्नलिखित में से किसका मुख्य घटक है? तो क्लोरीन गैस जो है अश्रु गैस का मुख्य घटक है।
तो आंसर हो जाएगा बी। तो दोस्तों ये थे लुसेंट सामान्य ज्ञान के important forty plus question. I hope कि ये वीडियो जो है आपको पसंद आया रहेगा। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और चैनल पर आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन यानी जो घंटे का निशान है उसे ज़रूर ऑन करें। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।